हम पढ़ते हैं, देखिए। Just 13 year old Afsana Mansoori has already jumped over the wall, the wall between her jhuggi and the local basketball court. तो जो तेरह साल की अफसाना मंसूरी है उसने ऑलरेडी जो है जंप कर ली है, दीवार कूद ली है, कहाँ से? झुग्गी झोपड़ी से एक बास्केटबॉल कोर्ट की तरफ। तो मतलब एक्चुअल में उन्होंने दीवार कूद ली है का ये मतलब है कि वो उन्होंने एक बहुत बड़ी हर्डल, एक बहुत बड़ी मुसीबत अपनी ज़िंदगी की पार कर ली है कि वो एक झुग्गी झोपड़ी से, मतलब एक बहुत ही गरीब इलाके में रहने वाली वो हैं और वो बास्केटबॉल कोर्ट की तरफ मतलब एक टीम का हिस्सा बन गई हैं। The wall made by society for a girl who washes utensils for a living, the gender wall her mother had make made up for her. कौन सी वॉल उन्होंने फांद ली है, कौन सी वॉल, कौन सी दीवार पार कर ली है? एक तो सोसाइटी की कि वो गरीब हैं, दूसरी जेंडर की कि वो एक लड़की हैं, उनकी माँ कहती हैं कि लड़कियों के लिए बास्केटबॉल खेलना एक अच्छी चीज़ नहीं है। Today Afsana herself has become a strong wall of NBA. वो खुद एनबीए की, उनकी टीम की एक बहुत ही मजबूत दीवार बनकर खड़ी हुई हैं। The Nagpada basket association of Mumbai. Today she is the source of strength for five other girls who have come to basketball court, leaving behind the problems of their daily lives. और वो पांच और लड़कियों के लिए जो है प्रेरणा का स्रोत बन गई हैं, जिन्होंने अपनी जो ज़िंदगी की प्रॉब्लम्स है उनको पीछे छोड़ते हुए बास्केटबॉल खेलना स्टार्ट किया है। Today she is the star of young team. This team has managed to surprise some of Mumbai's club teams with a lot of guts and courage. The team has reached the semifinals of a district level tournament. और वो स्टार बन गई हैं। मुंबई के क्लब हैं जो बास्केटबॉल क्लब्स हैं काफ़ी सारे, उनमें काफ़ी उन्होंने अपना अच्छा परफॉर्मेंस दिया होगा। और गट्स, गट्स मतलब होता है हिम्मत, गट्स एंड करेज होती है जो हिम्मती, इन्होंने हिम्मत दिखाई है उसको सब मान रहे हैं। और ये सेमीफाइनल्स तक पहुंच गई हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल का जो टूर्नामेंट है उसमें। अब हम टीम से मीट कर रहे हैं उसकी बात, meeting the team. We read in newspaper about Afsana and the Nagpada basket team, basketball team. We thought of meeting these girls and introducing them to you. तो हमने न्यूज़पेपर में पढ़ा था अफसाना के और नागपाड़ा बास्केटबॉल टीम के बारे में। हमने सोचा कि इन गर्ल्स से मिला जाए और हम लोगों से सबसे इनका इंट्रोडक्शन कराया जाए। We took the train and got off at Mumbai's Victoria Terminus station. तो हम लोगों ने ट्रेन ली और मुंबई का जो विक्टोरिया टर्मिनस स्टेशन है, जो रेलवे स्टेशन है, वहाँ पर हम लोग उतर गए। From there we walk towards Nagpada और वहाँ से हम लोग नागपाड़ा की तरफ आगे बढ़े। It took us just twenty minutes to reach there और रेलवे स्टेशन से नागपाड़ा सिर्फ बीस मिनट दूर था। There we met Afsana and the other girls of Nagpada basket association. फिर वहाँ पे अफसाना और नागपाड़ा जो बास्केटबॉल एसोसिएशन है उससे मिले और फिर आगे इंटरव्यू है वो हमें बताया गया है। Meet this special team, meet Afsana, Zareen, Khushnoor, Afreen. At first the girls were quiet but once they started they just did not stop. तो हम इन सबसे मिले और स्टार्टिंग में तो ये बिल्कुल हमसे ज़्यादा बात नहीं कर रही थी, बट एक बार इन्होंने बात स्टार्ट की और तो ऐसा लग रहा था कि अब तो ये रुकेंगी ही नहीं। जरीन ने बोलना स्टार्ट किया। Zareen began, My house is just in front of this ground. My brother used to play here. I would stand in my balcony and watch the boys play. मेरा घर जो है इसके प्लेग्राउंड के जस्ट सामने है। मेरा भाई, उसके दोस्त यहाँ पर खेलते थे और मैं बालकनी में खड़े होकर उनको देखा करती थी। I was in class seventh at that time और उस समय मैं सेवेंथ क्लास में थी। Whenever he whenever the boys played a match many people came to watch. और जब लड़के जो हैं वो गेम खेला करते थे तो काफ़ी सारे लोग गेम को देखने आया करते थे। Winning team got a lot of praise और विनिंग टीम जो टीम जीतती थी उसको बहुत ज़्यादा प्रेज मिलती थी। प्रेज मतलब बहुत ज़्यादा तारीफ़ होती थी उन उसकी uh, उस टीम की। Everyone cheered the players और सब के सब लोग चीयर करते हैं, मतलब उत्साहवर्धन, उत्साह बढ़ाते हैं जो टीम के लोग बच्चे खेल रहे होते हैं। On seeing this I wished I could also play और ये देखने के बाद मैं ये विश करता था कि काश मैं भी खेल पाता। Would I too get a chance to show my talent, क्या मेरे को भी आ, मतलब चांस मिलेगा अपना टैलेंट दिखाने का, ये बच्ची सोच रही होती है। I asked the coach but was afraid. तो मैंने कोच से पूछा मगर मैं इस बात से काफ़ी डरी हुई थी। He is a good friend of my father, वो मेरे फादर के काफ़ी अच्छे दोस्त थे। कोच ने कहा why not, if you bring some more girls you can make a team then I will teach you. फिर वो कहते हैं कि अगर तुम कुछ और लड़कियों को अपने साथ ले आओ तो एक टीम बन जाएगी और फिर मैं तुम्हें ईजीली सिखा सकता हूँ। अब वो है इंट्रोडक्शन, मतलब जो इंटरव्यू है उसके बारे में। तो खुशनूर से पूछते हैं, at first my parents refused but when I insisted they agree. तो स्टार्टिंग में पेरेंट्स ने मना कर दिया बट जब खुशनूर ने इंसिस्ट किया, मतलब कहा कि नहीं मेरे को खेलना है इस तरह से, तो वो मान गए। फिर Afsana, my mother works in the flats and sent us to school. I also help her. When I told her about my plans to play basketball, अम्मी गॉट एंग्री. तो मेरी अम्मी जो है वो इन फ्लैट्स में काम करती हैं और हमें स्कूल भेजती हैं। जब मैंने अम्मी को पहली बार अपने बास्केटबॉल खेलने के प्लान के बारे में बताया तो अम्मी काफ़ी नाराज़ हो गई और उन्होंने कहा, she said girls do not play basketball, do your work, go to school and study hard, no need to go to the playground to play. But when my friends and coach sir talk to her, अम्मी अग्रीड. फिर अम्मी ने कहा नहीं ये सब लड़कियों का खेलने का गेम नहीं है, मगर जब मेरे फ्रेंड्स ने, कोच सर ने अम्मी से बात की तो अम्मी जो है वो मान गई। फिर अफरीन बताती है, we were not allowed because we are girls. My grandmother gets very angry with all of us, but still we three sisters come here to play. और हम लोग को अलाउ नहीं किया जाता, मतलब खेलने नहीं दिया जाता क्योंकि हम लड़कियां हैं। मेरी ग्रैंड मदर, मेरी दादी माँ काफ़ी गुस्सा हुई जब हम तीनों बहनें यहाँ पर खेलने आने के लिए बात करने लगी। मगर फिर आगे वो बताती हैं, Grandmother scold us and even scold our coach sir. Grandmother ने हमें स्कोल्ड किया। स्कोल्ड का मतलब होता है डांटा। ग्रैंड मदर ने हमें डांटा, हमारे कोच सर को भी डांटा और वो उन्होंने हमसे कहा you need proper equipment to play. तुम लोगों को बिल्कुल प्रॉपर इक्विपमेंट, सही जो इक्विपमेंट होते हैं जो सामान खेलने के लिए चाहिए होता है, उनको खेलने के लिए तुम्हें चाहिए। You need to have a lot of milk for strength, और तुम्हें बहुत सारे दूध पीने की ज़रूरत पड़ेगी ताकत के लिए। Where will the money for all this come from, और ये सारा का सारा पैसा जो है इतनी सारी चीज़ों के लिए कैसे आएगा। But daddy understands our feeling, मगर जो पापा थे उन्होंने हमारी फीलिंग्स को, हमारी भावनाओं को समझा। He even teaches us some special moves used in the game, और उन्होंने हमें मूव सिखाए जो इस गेम में यूज़ किए जाते हैं। My daddy also used to play on this ground when he was young. He did not have proper shoes or clothes. He used to practice with a plastic ball. और मेरे जो फादर हैं वो भी इस प्लेग्राउंड में खेलते थे जब वो छोटे थे, मगर उनके पास प्रॉपर शूज़ नहीं थे, प्रॉपर कपड़े नहीं थे और वो प्लास्टिक की बॉल से खेला करते थे। Daddy tells us that Bachchu Khan was the coach when he used to play. तो उस टाइम बच्चू खान कोच थे। कोच वो होते हैं जो बच्चों को स्पोर्ट्स खेलना सिखाते हैं, तो वो उस टाइम यहाँ पर जो है कोच हुआ करते थे। He saw my daddy playing once. He realised that the boy played very well and that he should be trained properly. और उन्होंने मेरे डैडी को एक बार खेलते हुए देखा, उन्होंने रियलाइज़ किया कि ये तो बहुत अच्छा खेल रहे हैं और इनको ट्रेनिंग दी जानी चाहिए। He gave proper shoes and clothes to my daddy, और उन्होंने अच्छे कपड़े, मतलब प्रॉपर जो खेलने के लिए ज़रूरत है, शूज़ और कपड़े दे दिए। My daddy could have become a very good player but because of his responsibilities at home he left the game and took up a job. और ये कहते हैं कि मेरे फादर बहुत अच्छे बड़े प्लेयर बन सकते थे, मगर उनको घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी तो उन्होंने खेलना छोड़ करके जॉब करना स्टार्ट कर दिया। So he wants us to play and become good players. तो इसलिए हमारे फादर चाहते हैं कि हम लोग खेलें और अच्छे प्लेयर बने। We asked tell us about your team. फिर आगे लोगों ने पूछा कि अपनी टीम के बारे में कुछ बताओ, तो एक गर्ल ने बताया we felt a bit strange in the beginning. शुरू में, बिगिनिंग होता है, शुरू में हमें काफ़ी स्ट्रेंज, काफ़ी अजीब लगता था। We were the first girls team here, और हम लोग पहली लड़कियों वाली टीम थी यहाँ पर। People use to come and watch us practice, और लोग आते थे और हमें प्रैक्टिस करते हुए देखते थे। They were curious to see how girls would play basketball. तो देखिए क्यूरियस, क्यूरियस का वर्ड का मतलब होता है उत्सुक होना। लोग बड़े उत्सुक होते थे ये जानने के लिए कि भाई लड़कियाँ कैसे खेलेंगी। Now people are no longer surprised, और अब लोग क्या है, सरप्राइज नहीं है। They have begun to accept that we girls can also play well. अब उन लोगों ने इस बात को मानना शुरू कर दिया है कि लड़कियां भी अच्छा खेल सकती हैं। अफसाना बताती हैं I was eleven years old when we first started playing, और ग्यारह साल की थी जब हम लोगों ने पहली बार खेलना स्टार्ट किया था।
At that time we were not allowed to go anywhere else to play a match. हमें कहीं और नहीं जाने दिया जाता था उस टाइम पर मैच खेलने के लिए। It has been two years since then. तब से दो साल हो गए हैं। Now we go to other places for match. मतलब अब हम लोग अलग अलग जगह जा सकते हैं मैच खेलने के लिए। But all this could happen only because of our hard work and sir's coaching. और ये सब इसलिए ही हो पाया क्योंकि हम लोगों ने बहुत मेहनत की और सर ने हमें अच्छी कोचिंग दी कि अब हम लोग दूर दूर भी खेलने जा पाते हैं। अनदर गर्ल, एक और गर्ल है, वो बोलती है yes we really work hard. हम लोगों ने काफ़ी हार्ड वर्क किया है। Sir is also very strict. Sir काफ़ी स्ट्रिक्ट भी हैं। वी फर्स्ट जॉग टुगेदर, हम पहले जॉगिंग करते हैं, मतलब सुबह मतलब भागने जाते हैं, फिर उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज करते हैं। Sir teaches us how to play the game well. Sir हमें बताते हैं कि गेम अच्छे से कैसे खेला जा सकता है। We practice how to keep the ball with us. हम लोग प्रैक्टिस करते हैं कि बॉल को अपने साथ कैसे रखें। To dodge the players of the other team. Dodge का मतलब होता है धोखा दे देना, तो किस तरीके से हम धोखा दे दें दूसरी टीम के लोगों को। How to throw the ball in the basket, basket में जो है बॉल को कैसे फेंकें। To score a goal, to pass the ball well and to run fast on court. हम लोग कैसे मतलब गोल करें, स्कोर, बॉल को कैसे पास करें, तेज़ कैसे भागे कोर्ट में, ये सारी की सारी चीज़ें जो है हमें सर ने सिखाई हैं। अब सर कहते हैं, अफरीन बोलती हैं कि सर कहते हैं while playing don't think you are girls. खेलते हुए ये मत सोचो कि तुम लड़कियां हो। Play like a player, keep playing even if you are little injured. और खेलते हुए मत सोचो हम लड़कियां हैं, खेलते हुए सोचो कि हम खिलाड़ी हैं, हम प्लेयर हैं। हल्की फुल्की इंजरी भी हो जाए, इंजरी का मतलब होता है चोट, चोट भी लग जाए तो भी खेलते रहो। We support each other and say, हम लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और कहते हैं come on, get up, you will be fine. हम लोग किसी के चोट लग जाती है तो हम एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और कहते हैं कम ऑन, उठ जाओ, जल्दी ठीक हो जाओगी तुम जल्दी से। Now our game has improved a lot. Everyone says that we play as well as the boys team. अब हमारा गेम काफ़ी अच्छा हो गया, आप सब कहते हैं कि हम लोग बॉयज़ टीम की जैसे ही काफ़ी अच्छा खेलते हैं। एक और गर्ल है, वो कहती है we also play with boys team. हम लोग बॉयज़ की टीम के साथ भी खेलते हैं। We want them to play with us as equals. और हम लोग चाहते हैं कि बिल्कुल बराबरी की तरह लड़के हम लोग के साथ खेलें। They should not be lenient because we are girls. वो हमारे साथ लीनियंट ना हो। लीनियंट का मतलब है वो ये ना सोचे कि लड़कियां हैं तो चलो इनके साथ आराम आराम से खेल लिया जाए। Sometimes we get angry when boys imitate us. कभी कभी हमें गुस्सा आ जाता है जब हमारी बॉयज़ नकल उतारते हैं। इमिटेट मतलब हमारी नकल उतारते हैं। But we take it as a challenge and correct our mistakes. और हम इसको एक चुनौती की तरह लेते हैं और अपनी जो गलतियां हैं उनको सुधारते भी हैं। If boys try to cheat we scold them. और जब बॉयज़ चीटिंग करने की कोशिश करते हैं तो हम उन्हें स्कोल्ड करते हैं, हम उन्हें डांटते हैं। फिर आगे और है कि we said.
We said tell us more about your team. हमने कहा फिर मतलब जो इंटरव्यू ले रहे हैं उन्होंने कहा कि गर्ल से कि अपनी टीम के बारे में हमें और कुछ भी बताओ। तो एक गर्ल ने कहा कि हमारी टीम बहुत स्पेशल है, हमारी टीम यूनाइटेड है, हम एकजुट होकर के खेलते हैं। Even if we quarrel, quarrel का मतलब होता है लड़ाई करना, तो उस क्वेरल को हम क्विकली भूल जाते हैं और एक दूसरे के साथ मेकअप कर लेते हैं, मतलब सही से अपना मतलब दोस्ती कर लेते हैं। Here we have learn how to stay and play together. हम लोगों ने सीखा है कैसे साथ में रहें और कैसे खेलें। Some of girls from our team got a chance to play as a part of Mumbai team. हमारी काफ़ी सारी जो गर्ल्स हैं हमारी टीम की, उन्हें मुंबई की टीम में भी खेलने का मौका मिला है। The match was at Solapur. Solapur में वो मैच था जहाँ पर हमारी टीम की बच्चों लड़कियों ने खेला, मुंबई की टीम में हिस्सा लिया। अब जरीन बोलती हैं we went to Sholapur, हम लोग शोलापुर गए। We found the team had girls from different part of the state. Sholapur हम लोग गए थे तो हम लोगों ने पाया कि उस टीम में जो गर्ल्स थी वो पूरी की पूरी स्टेट से आई हुई थी। They did not talk to us nicely and treated treated us like juniors. और बाकी जो लड़कियां थी हमारी टीम में उन्होंने हमें अच्छे से ट्रीट नहीं कर रही थी, अच्छे से बात नहीं कर रही थी और हमें ऐसे ट्रीट कर रही थी जैसे कि हम छोटे हों, उनसे जूनियर्स हो। They won't would not even give us a chance to play properly. उन्होंने हमें चांस भी नहीं दिया अच्छे से खेलने के लिए। We felt very bad. हमें इस बात से बहुत बुरा लगा। There was no cooperation at all in that team. और उस टीम में बिल्कुल भी कॉपरेशन नहीं था, मतलब वो साथ मिलकर अच्छे से उस टीम में लोग नहीं खेल रहे थे। अब आगे बताते हैं, during the match I throw the ball to one of the team members. Match के दौरान मैंने जो बॉल है वो एक अपनी टीम मेंबर के पास फेंकी, but she could not catch it, मगर वो उसको पकड़ नहीं पाई। In turn she started cold scolding me, और इसके बदले मैंने उसकी तरफ जो बॉल फेंकी थी वो उसे पकड़ नहीं पाई और वो मुझे ही डांटने लगी, blaming me for the mistake. मेरे को गलती के लिए वो डांटने लगी थी। In all this misunderstanding we lost the match, और इस वजह से हम लोग क्या हुआ, मैच हार गए। But this never happens in our in our own team. हाँ, बस हमारी टीम में इस तरीके की लड़ाई झगड़े, एक दूसरे के ऊपर कुछ उल्टा सीधा बोलना, ये सब हमारी जो टीम है इसमें नहीं होता है। अभी इससे पहले किसकी बात कर रहे थे, मुंबई की टीम की, जब इस टीम की कुछ लड़कियां मुंबई की टीम के साथ मिलकर के खेलने गई थी, जब पूरी स्टेट मुंबई टीम बनी थी। If we do miss a basket because of someone's mistake we do not get angry. फिर कहती हैं कि अगर हम लोग बास्केट मिस भी कर देते हैं किसी और की गलती की वजह से, फिर भी हम लोग गुस्सा नहीं करते हैं। It is most most important to support each each other because we are all part of team. बहुत ज़रूरी है कि हम लोग एक दूसरे को सपोर्ट करें क्योंकि हम एक ही टीम का पार्ट हैं। अफरीन बोलती हैं खेलने के बाद शोलापुर में हमने रियलाइज़ किया कि हम लोग कितने स्पेशल टीम है, हमारी टीम कितनी अच्छी है। कोऑपरेशन, जो हम लोग एक दूसरे का साथ देते हैं, वही हमारी स्ट्रेंथ है, वही हमारी ताकत है। हम लोगों ने ये समझा बहुत अच्छे से कि एक दूसरे को सपोर्ट करना कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है। Even if every player is excellent the team can lose a match if all do not play together as a team. अगर सारे प्लेयर बहुत अच्छे भी हों और अगर सब साथ मिलकर के एक दूसरे के साथ कॉपरेट करके ना खेलें तो भी मैच हार सकते हैं। To play as a team it is important to understand each other strength and weakness. Team के साथ खेलने के लिए हम लोगों को एक दूसरे की ताकत और एक दूसरे की कमज़ोरियों को भी समझना पड़ता है। फिर आगे अफसाना बोलती हैं we have been playing well so we have got a chance to go to many places. हम लोग अच्छा खेल रहे हैं तो हम लोगों को चांस मिला बहुत सारी जगह पर खेलने जाने के लिए। We have played for our city and our state. हम लोगों ने अपनी सिटी के लिए, अपने स्टेट के लिए खेला। We hope to work hard and play for our country someday. हम हार्ड वर्क कर रहे हैं और एक दिन शायद हमें अपने देश के लिए भी खेलने का मौका मिले। Yes then we will also be popular like cricketers. वो कहते हैं कि हम लोग तब पॉपुलर हो जाएंगे क्रिकेटर्स के जैसे। We all want to play well. हम सब अच्छा खेलना चाहते हैं। We start bring glory to our area and our country. We want to show that Indian girl team can win a gold medal. We will make this happen. वो कहते हैं कि हम लोग अच्छा खेलेंगे ताकि हमारे इलाके भी, हमारा इलाका भी मशहूर हो जाए और हम भी फेमस हो जाएं। हम लोग अच्छे से खेलना चाहते हैं ये दिखाने के लिए कि इंडिया की गर्ल्स टीम भी गोल्ड मेडल जो है वो जीत करके ला सकती है। अब आगे है खुशनूर। तो खुशनूर बोल ये पूछते हैं कि क्या आपने कोई डिफ़िकल्टीज फेस की, कभी कोई परेशानियां हुई आपको? तो खुशनूर बोलती हैं अगर हम सच बोलें तो we have not got all this very easily. हम लोगों को ये सारी चीज़ जो है, ये हम लोग अच्छा खेल रहे हैं, ये सब आसानी से नहीं मिला है। As girls even to be able to start playing was difficult. लड़की, हम लोग लड़कियां हैं, हम लोगों के लिए खेलना स्टार्ट करना ही काफ़ी मुश्किल था। हम लोगों को अपनी फैमिलीज़ को कन्विंस करना पड़ा, मतलब मनाना पड़ा अपने परिवार वालों को। कई बार हम लोगों को मतलब उनसे लड़ाई भी करनी पड़ी और आज भी बहुत सारी लड़कियां हमारी तरह मतलब खेल नहीं सकती हैं। गेम के बारे में छोड़िए, लड़कियों को लोग जो हैं वो पढ़ने भी नहीं देते। माई, मेरी जो माँ है वो काफ़ी सारी चीज़ें करना चाहती थी मगर उनको कभी चांस ही नहीं मिला। तो मेरी मदर मुझे एनकरेज करती हैं, बहुत सारी एनकरेज मतलब प्रोत्साहित करती हैं बहुत सारी चीज़ें करने के लिए, जैसे गेम्स हो गया, स्विमिंग हो गया, ड्रामा हो गया, सारी चीज़ करने के लिए प्रोत्साहित करती हैं, क्योंकि उनको कभी ये करने का मौका नहीं मिला था क्योंकि वो एक लड़की थी। अब अफसाना बोलती हैं आज भी जो है हम लोग को सपोज़ किया जाता है कि हम लोग जल्दी से जल्दी गेम ख़त्म करें और अपने घर पहुंच जाएं, और बॉयज़ जो हैं वो चिट चैट बहुत ही लेट तक इधर उधर बातें करते रहते हैं। चिट चैट का मतलब होता है बातें करते रहना, इधर उधर बातें करते रहते हैं, घूमते रहते हैं और उनको कोई जल्दी नहीं होती है घर वापस जाने की, और कोई उनसे कुछ कहता भी नहीं है। After coming from school, school से आने के बाद मैं अपनी मदर की हेल्प करती हूँ घर में सफाई करने के लिए लगभग दो तीन घंटे के लिए। उसके बाद मैं अपनी स्टडीज़ करती हूँ और उसके बाद मैं खेलती हूँ और मैं घर में भी सब मदद करती हूँ। और मेरा भाई को अगर चाय भी चाहिए होती है तो वो खुद नहीं बनाता है, Then mummy कहती हैं he has three sisters yet he has to work. मतलब अगर उसकी तीन तीन बहनें हैं फिर भी क्या उसे काम करना पड़ेगा, मम्मी ऐसा बोलती हैं। तो हमारी पेट्रियार्कल सोसाइटी है। देखिए पेट्रियार्कल सोसाइटी का मतलब होता है जिसमें आदमियों का डोमिनेशन होता है फैमिली में, जैसे फादर का, ग्रैंड फादर का, और भाई काम नहीं करते हैं, एक्सपेक्ट किया जाता है घरों में कि लड़कियां ही काम करेंगी, ये सारी चीज़ें पेट्रियार्कल सोसाइटी होती है। One girl, now look at Zareen youngest brother. अब एक लड़की बोलती है कि ज़रीन के छोटे भाई की तरफ देखो, वो सिर्फ पाँच साल का है, मगर वो कहता है mummy why don't you send दीदी टू प्ले। वो सिर्फ पाँच साल का है और वो कहता है सॉरी why do you, तुम मतलब आप मम्मी दीदी को बाहर खेलने के लिए क्यों भेजती हैं। She does not look nice playing like that on the ground. वो अच्छी नहीं लगती हैं इस तरीके से बाहर खेलती हुई। Ask him if he will play and he says I am a boy of course I will play. और अगर उससे पूछो कि क्या वो खेलेगा बाहर, तो वो कहता है कि हाँ मैं तो खेलूँगा, मैं तो क्योंकि लड़का हूँ। इस तरीके की क्या है, छोटा बच्चा पाँच साल का बच्चा ये सब कैसे सोच सकता है, वो आसपास सुनता होगा ये बातें तभी एक छोटा बच्चा बोल सकता है। और यही मेंटालिटी क्या होती है, बड़े होते होते सबके माइंड में बढ़ती जाती है कि भाई लड़कियों को तो घर में ही रहना चाहिए, लड़कियों को बाहर नहीं घूमना चाहिए, ये सारी की सारी चीज़ें। अब अफसाना बोलती हैं but it is good for everyone to play, मगर खेलना तो सबके लिए अच्छा होता है। We have now realised how much we benefit from playing. हम लोग को अब रियलाइज़ होता है कि हम लोग को खेलने से कितना बेनिफिट मिलता है। I want to be I want to be such a good player that other girls and boys would wish to be like me. मैं इतनी अच्छी प्लेयर बनना चाहती हूँ कि ताकि और दूसरे लड़के लड़कियाँ मेरे जैसा अच्छा प्लेयर बनना चाहें। अब अफरीन बोलती हैं I just want to say that if you have some dreams for yourself give your best to fulfill fulfill them. Afreen बोलती हैं कि अगर आपके अपने लिए कोई सपने हैं तो उन आपको अपना पूरी मेहनत देनी चाहिए उनको पूरा करने के लिए। फिर कोहिनूर बोलती हैं if you have a wish or a dream have courage to speak about it, if you don't do this now you may regret later. तो अगर आपका कोई ड्रीम है, कोई विश है, तो आपके अंदर करेज होनी चाहिए उसके बारे में बोलने के लिए, और अगर आप अभी उसे पूरा नहीं करेंगे तो फिर बाद में आपको रिग्रेट होगा, पछतावा होगा। अब we said, फिर न्यूज़पेपर वाले बोलते हैं तो newspaper wrote all about about all of you, now students will read about you in this book, how do you feel. तो न्यूज़पेपर बोल वाले बोलते हैं कि हम लोग ने सब कुछ तुम्हारे बारे में लिख दिया है, आप सब लोग तुम्हारे बारे में पढ़ेंगे, आप लोगों को कैसा लगता है ये जानकर। अफरीन बोलती हैं हम लोग को बहुत खुशी होगी, हम लोग के पास कोई शब्द ही नहीं है अपनी खुशी को एक्सप्लेन करने के लिए। हम लोग चाहते हैं we must play even better to make our area and country famous. हम लोग और भी अच्छा खेलेंगे ताकि हम लोग अपने इलाके को, अपने देश को फेमस कर सकें। अब सारी की सारी गर्ल्स बोलती हैं कि हाँ ये हमारी भी विश है।
अब कोच सर के बारे में बताते हैं। The coach who made this team Noor Khan told us this is a part of this part of Mumbai is very crowded. This is only playground in this area. This is our small Bachchu Khan playground. तो बच्चू खान प्लेग्राउंड का प्लेग्राउंड है ये। A person named Mustafa Khan used to live in our area. Everyone was afraid of him, but children were very fond of him. So everyone started calling him Bachchu Khan. There was no ground then, it was just muddy land. Bachchu Khan used to train children to play. We were among these children. It is because of Bachchu Khan's devotion and training that players from this area are able to compete with the teams of other countries. इसमें यही है कि बच्चू खान जो कोच सर हैं वो बच्चू खान थे और उनके नाम पे ही बच्चू खान प्लेग्राउंड है। पहले यहाँ पर मिट्टी मिट्टी हुआ करती थी, फिर वहाँ पे उसको समतल बनाया बच्चू खान सर ने। सब लोग तो उनसे डरते थे, मगर बच्चे उन्हें बहुत पसंद करते थे क्योंकि वो बच्चों को खेलना सिखाते थे और इतना अच्छे से खेलना सिखाया उन्होंने बच्चों को कि दूसरे जो देशों के लोगों के साथ भी हमारे देश के बच्चे अब कम्पीट कर पाते हैं। Bachchu Khan I have like Bachchu Khan I have trained the children of this area. Today our team has some who play at the international level. Some have even won the Arjun Award. तो फिर कोच बताते हैं कि जैसे बच्चू खान ने बच्चों को ट्रेन किया, अब मैं भी इसी तरीके से ट्रेन करने की कोशिश कर रहा हूँ और हमारे इलाके के बच्चे बच्चे मतलब जो है वो अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे दूसरे देशों के साथ खेल के आए हैं और कुछ को तो अर्जुन अवार्ड भी मिला है। अर्जुन अवार्ड जो है हमारे देश में स्पोर्ट्स का एक बहुत बड़ा अवार्ड है। नूर खान कंटिन्यू, नूर खान बताते हैं आगे, in the last few years we have also prepared girls team है। हम लोगों ने गर्ल्स की टीम भी बना ली है। Our girls play for Maharashtra state with good discipline. Maharashtra state के लिए खेलती हैं बहुत अच्छे तरीके से, अनुशासन में। डिसिप्लिन का मतलब होता है अच्छे से बिल्कुल रूल्स को फॉलो करके। Our girls and boys come from different types of families. अलग अलग तरीके की फैमिलीज से आते हैं हमारे गर्ल्स और बॉयज़। सम आर काफ़ी पुअर फैमिलीज से, कुछ रिच फैमिली से, और सम उर्दू मीडियम में पढ़ते हैं, कुछ इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हैं, मगर हम सब मिलकर के एक टीम बनाते हैं। तो ये वाला चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया, काफ़ी बड़ा हो गया है बट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और काफ़ी अच्छा चैप्टर था। तो थैंक यू.